दोस्तों, कहते हैं कि अगर हम सीखना चाहें तो प्रकृति के कण कण से कुछ न कुछ जरूर सीख सकते हैं। तो चलिए पक्षियों से भी कुछ सीखते हैं। पक्षी सुबह जल्दी उठते हैं, गाते चहचहाते हुए अपने नए दिन की शुरुआत ये एक नई ऊर्जा और उमंग के साथ करते हैं। रात में ये पक्षी नहीं घूमते, शाम होते ही अपने घोंसले में आ जाते हैं और समय से सो जाते हैं। अपना आहार ये पक्षी कभी नहीं बदलते, जो मिला वही खाते जाओ ऐसा भी ये नहीं करते। ज़रूरत से ज़्यादा पक्षी कभी नहीं खाते। आप चाहे जितना दाना डाल दो, ये ज़रूरत भर खाकर उड़ जाते हैं। साथ में ये पक्षी कुछ भी नहीं ले जाते। रात में पक्षी कुछ नहीं खाते, इनको जो भी खाना होता है ये दिन के उजाले में ही खा लेते हैं। कठिन परिश्रम करना तो कोई इन पक्षियों से सीखे। रात के सिवा आराम नहीं करते ये। इनकी तरह काम करने से हृदय, किडनी और लीवर के रोग तो कभी नहीं घेरते। बीमारी आई तो खाना ही छोड़ देते हैं ये। ये तभी खाएंगे जब ये ठीक हो जाएंगे। अपने बच्चों को भरपूर प्यार देते हैं ये पक्षी। अपने बच्चों को समय से उठना, सोना, जीवन जीने के सारे नियम बहुत अच्छे से सिखाते हैं ये पक्षी। अपने बच्चों को अपने ऊपर निर्भर भी नहीं रहने देते। समय से उन्हें आत्मनिर्भर बनाकर खुले आकाश में आज़ाद छोड़ देते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि प्रकृति का दुरुपयोग ये नहीं करते। ये प्रकृति से उतना ही लेते हैं जितना इन्हें ज़रूरत है। दोस्तों, क्या आपको नहीं लगता कि हम भी इनके कुछ गुणों को अपने जीवन में ढाल सकते हैं? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तथा मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके मेरा प्रोत्साहन कीजिए। मिलती हूँ ऐसे ही एक नए prerak prasang के साथ।